हेलो दोस्तो सथ श्रीयकाल वेलकम टू सक्सेस्ट्री सफलता दे रुख दे उत्ते तोड़ा सारे अंदा बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो मेरा नाम है रोहित विड़ा ते अज अपा गाल करांगे पंजाब नायाब तस्दिल्दार एक्जाम दी तो उन्हों जिमें के सा सब्सक्राइब करेंगे को चुवी पची दिन रहे गया है तो लास्ट दे चुवी पची देन हैं इन्ना चुवी पची दिना देविच बेसिकली कित्दा नीप्रिप्रेशन साहड़ी होनी चाहिए विए किस लेवल ते आपन त्यारी करनी चाहिए थी है की-की चीज़ा फ स्कोर्य थे कर सको मैं था ही कहुंगा कि 100V बट 1010 कर रहे हो तो कर रहे हो वट डिज़ा निया था है ता इक स्टेटर जी एथे अपा एक्जाम लेवल अप्रोच नु चाल अगे लेकर रख दे हुए एक स्टेटर जी अपा एतर डिस्कस करांगे था बेसिकली अगर मैं गळगरा पंजाब नायब तचिल्दार एक्जाम दी तब बसिकली लगबग 40,000 पीपेसी दे दोरा इस एक्जाम नो दोगा ताब बेसीकली एक्जाम देड़ा लेवल है क्योंकि एक्जाम चंगर आपा देखिये एक सिंगल एक्जाम में ठीक है कोई उस तो बाद पिपर नहीं होना कोई इंटर्व्यू नहीं होनी उस दे बहावते ही तोड़ी सेलेक्शन ह इस अब सोड़ा ही है तब बेसीकली वी मार्च नो ओन वाड़ा एड़ा पेपर हैगा इस दा लेवल कोई प्रड़क्ट नहीं कर सेंगा ठीक है लेवल उफ एक्जाम अगर मैं यहीं लेकर चलना कि मॉडरेट ही होगा माडरेट ही होगा कि लेकर पेढ़ रहे है जबना तो strategy देवल अबहुत तो पहला आपा देख लेगे एग्जाम पैटरं तो सब पहला आपा देखांगे इस एड़ा एक्जाम पैटरन की है ता देखो एग्जाम पैटरंगी अगर आपा गल कर दें तो सहनु 108 कोश्चन पुछे जाने नैंड़े लिए इने एक वी कोश्चन जड़े पेपर देवेच आने एक वी कोश्चन देवेच जन्रल नॉलेज थे करण ट अफेस्ट दे असी कोश्चन 80 कोश्चन तो लॉजीकल रीजनिंग एंड मेंटल अबिलिटी दे 40 कोश्चन हो यह थे पुछे जालने ने कोश्चन है तो मतलब पेपर हो जांदा है टोटल तेंसो नंबर था ठीक है तेंसो नंबर था सड़ा ड़ेड़ा यह पेपर हैंगा एत्थे कंड़क्ट किता जाओगा पीपीएसी ने दौरा इनीशली अगर मैं नोटिफिकेशन दिगाल करना था पीपीएसी ने कोई टाइनमबर था एक कोश्चन है और 0.5 मार्क सड़े ने वह थे नेगटिव मार्किंग दे तोड़ते अनौस किते गए ने अगे देख देयां गल कार देयां फर्दर स्रेटेजी ता सब तो पहला आपा गल करांगे जन्राल नॉलेज ते करेंट अफेर दी स्टेजी ठीक है तो सब पहले आप गल करांगे सिलेबस ती कि सदे कुल सीलेबस की है गाया तो सिल्दर थे ईग्जाम दे लीए पी पी असी दे द्वार डिफाइन तो पीपी यंद्टेज दे रिदा है जन्डल अट करंट अफेर सोफ नाशनल अं इंटरनसिद इंपॉर्त इंग्रूदिल the following, that is economic issues, polity issues, environment issues, science and tech and any other current issues and history of India with reference to the Indian freedom struggle, mainly Indian freedom struggle वाला पाट आएगा, उस तो बाद Punjab जी के, history of Punjab, 14th century onwards, यह बेसिकली यह था दस्या गया, यह साड़ा syllabus यह था देफाइन किता गया, और syllabus आई होप सारण उपता हुगा, बहुत सारे बच्चे रड़े है, यूकि माँ, December 2000 वी दा नोटिफिकेशन आया हुए है, ता पिछले एक सवा साल तो लड़े बच्चे ने काफी syllabus अलड़ी तो उन्हों होंदा है, बड़ तो उन्हों एक सही दिशा दिलोड़ा है कि होन फिर भी एक confidence मान देवेंचे doubt पैदा होंदा है, कि मैं सारा कुछ पढ़े आता हुए, अब मैं फिर भी paper कर पाऊंगा के नहीं कर पाऊंगा, तो उसे डार नो आपा दूर करना है, सब तो पहला है, सबतो पहला, करन्ट अफेस होने चाहिए, करन्ट अफेस करना है, करने तो शाहिएम करने क क के रह술 दो कर Lane करना एक सब्सित करोंगे एक अपरायल 2021 तो लेके मार्च 2002 तक दा मतलब ज़ो तक तड़ा पेपर नियेगा 15-16 मार्च 2002 तक दा करेंट अफेस तो इसी कवर करोगे कवर करोगे एना करेंट अफेस दी रिवीजन तोड़ी प्रापर होनी चाहिए ठीक है प्रापर लेवल ते एना करेंट अफेस नूँ प्रिपेर करो वेकी वीडियो में अलड़ी बनाई सीगे कि हुने हुने फेबरेरी देवेची पीपीएस पंजाब प्रिंसिपल दा क्योंकि current affairs दे चंगे question देखोगे paper देवेच ठीक है current affairs बहुत important most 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 important मैं कहूंगा current affairs क्योंकि दे बहुत question आंदे है actual देवेच बेसिकली अगर मैं quality वगरा दे कोश्चन दी भी गल करा ना quality environment science and tech इन दे कोश्चन भी अगर मैं गल करा basic science नो चाड़ दूगा मैं science and दी गल कर दा इन दे कोश्चन भी किते ना किते current affairs नो रिलेट हुन देने तक current affairs बहुत ज़रूरी है तो एक साल मैं तो प्रोवाइड करवा हुँगा mcq form देविच multiple choice questions दी form देविच मैं तोडली लेकर आ रहे हैगा sessions that is of the current affairs sessions ठीक है जड़ा की basically Monday तो Monday onwards start हो जानगे Monday onwards a session start हो जानगे ठीक है मन्त ली current affairs sessions ठीक है जी ता इस तो तुसी कर सकते हो इस दी PDF में शेयर करूंगा सब्सक्राइब चैनल देविच तो तो तुसी cover कर सकते हो that is the current affairs part mcq form ठीक है mcq form उस तो इलावा अगे गाल करी ये बाकी प्रेटी पार्टी पार्ट हिस्ट्य पार्ट इंवार्मेंट पार्ट जिओग्रवी पार्ट थी को पांजाब जी पार्ट इन पार्ट अगर में गाल करा था था देखो इन देश सिलीबस ता तो अलडरी cover कर चुक्के है जिनन ना करना से कर चुक्यों ठीक है, वोने ये वी दिन देच अनना टाइम नहीं है, वी पच्छी दिन देच अनना टाइम नहीं है, कि उसी एक एकदा syllabus complete करोगे दोवारा, तो अनना टाइम नहीं हैगा, वोन जड़ा तोड़ा फोकस है, वो होना चाहिदा सिरफ प्राक्टेस देखो, तो प्राक्टेस कि तो आननना टाइम नहीं पढ़ो, अटेम्ट करो कोशन्स नूँ ठीक है, एक वरी सेशन देखो, उस तो बाद सारे कोशन्स नूँ पीडिएफ लेके, फिर तो अटेम्ट करो अपने लेवल दे, अपने लेवल दे, अनननना टेटी एक्स्रा नॉलज प्रोवाइड किती रह तो, सेक्शनल टेस्ट डिडिए ने उन एक्जाम लेवल दे, ठीक है, मैं बेसिक लेवल दी गाल दे करूँगा, एक्जाम लेवल, PPSC लेवल देटी टेस्ट ने इनननों अटेम्ट करो, सेक्शनल बेसिस ते हुटे, ताकि लिड़ा सब्जेक्ट है तो अड़ा ओर स्ट् पर अलड़ी कर ले होंगे, ता PPSC लेड़े बाकी एक्जाम होंदे रहांदे ने, चाए इंजिनर दा एक्जाम हैगा, चाए प्रिंसिपल दा एक्जाम हैगा, इनना सारे एक्जाम दे विच भी और गोशन देने और जीके दे ओंडेने, टीक है, जीके दे गोशन पुछे जान देने, math देइ凋छन पुछे जान देने, reasoning देइ処 बॉखे दानले, ठाप PPSC दे इस सारे paper चाह के, जिनना थी वी कुसरन के विछ कंदन या रहे है, विच दे विच ती लग, इस सारे question चाह के तुिसी practice कर लेने, ठाप PPSC दे जिनने भी प्रक्टेस करो जिननी जादा कार सकते हुए तो डिली बेटर रहेगा उस तो बाद गल करां ता PPSC दे कोशन सी प्रक्टेस करन तो बाद UPSC दे एग्जाम सुने ने मैं सिभल सर्विसिस दी गाल आथे नहीं का रहे है मतलब मैं आईएस इपस दी गाल नहीं का रहे है यू PSE दे कुछ लो लेवल एक्जाम भी होने ने थास लाइक सीडियस कमाइड इफेंट सर्विसिस दे एक्जाम एफकर दे एक्जाम एज़ए जड़े एक्जाम ने इना देवेच दे जीए के दे कोश्चन पुछे दांदे ने जीएस दे या जीके दे कोश्चन आऊंदे करवान दी में कोशिश एथे तो देनार करूंगा ठीक है तो जीएस देड़ेटे प्रीवेसर कोश्चन ने एक बुक भी मिल जान दी है मार्केट दे जाओ गया तो यू PSE दे प्रीवेसर कोश्चन दी किताब भी मिल जान दी है CDS F-CAPF दे एक्जाम से डिए डिफेंस एक क्योंकि PPS e-Data हैगा इनने पुराने कोश्चन कोश्चन काफी फोलो करदा तो इनने पुराने कोश्चन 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 दी पेपर देवेच के वरे डरक ली आ जान दें ता अगर तुसी एनना कोश्चन दी चंगे लेवल ते प्रिपरेशन करें दो पिसले चार-पान स्टाटेजी आपा गाल करांगे ताह रीजिंग स्टेटमेट वाली चीज़ा हो गया डार्यक्शन हो गया टिक है पजल सोगिया अलफानुमेरिक पजल सो गया यह बहुत इंपटन चीज आने पीपएसी देवेच फेवरेट टापिक्स ने एटेकी पेपर देवेच एजली प जी कि तरे टाइम लगदा है रीजनिंग तो सी एक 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 दिन दे विच अगर दो तो तो इजने टापिक वीं जाओ ता नवच़ीजग कर दे सागते हूं था था बेसएकलि रीजनिंग नूवी एक प्रक्टिस गो थ्रू कर दें क्योंकि चाली कोशन जडेने मेंटन अबिलिटी ते रीजनिंग दे आने ने उवी काट नंबर नहीं है चाली कोशन मतलब 100 नंबर ता 100 नंबर दे विच्छो सो नंबर रीजनिंग एदा दा सिर्टेक्ट है तुसी पूरा-बटा पूरा स्कॉर कार सकते हैं अगर तो आठे कंसेप्ट क्लियर ने अगर तो इंटरस दा compound interest दा कोशन एते वीपर दे विच आए अगा ठेक है उस्तों बाद मेंसुरेशन दा कोशन दे पर देख लेने या पाइपन सिस्टन दा कोशन आए दे चैप्टर ने एक काफी इंपोर्टन ने प्रॉबबबिलिटी दा कोशन एते आए अधे काट्स वाला कोशन एक काफी फेवरेट टापिक ने पीपीए इसी जिन्ना दे विचो कोशन पुछा आ जान्दा है तिक है मां ओवी टापिक तानों दिखा रहे है जिदना दे विचो पीपीए सी कोशन पि बॉट्रियों में नूं में टाने कारदा राध्य वजण 11 राध्य वजण 12 चेप्टर दा टार्गेट लेलिया की कंप्लीट करके सोने ता करके सोने ठीक है एही यह वन वी पच्छी दिन दा नींदरा पोल जो सब कुछ पोल जो ठीक है 18 फरवरी तक सब कुछ पोल जो 18 पर वालते करने तो उन्ही तरीक नुट सेरफ अराम 18 तरीक तक राज्य के जोर लादो जोर लादो पुरा ठीक है ताब बेसी कंसेप्स क्लियर करने है ना टॉपिक्स ते तोड़े आइटी बहुत सारे स्टुएंट्स ते अलड़ी क्लियर होंगे नहीं है ता करदो जोरे टॉप प्रख्टेस किती होगी ता एक-एक टॉपिक दे पजाप फ्र क्राउट्स कर भारू चाटरना ही नहीं है ठीक है ठीक है चाटरना ही नहीं है उसे तरह वसे इंचन्स धभी लें पीवाई क्यूश करने रहें और कॉश्शंस का दिक हैंना कोश्चंसन index करतेख characteristics प्रराक्टिस येक मात्र स्लिउशन आई कि दीचेट कार दीच दèse कि रोज सेंगे हैं दों थासे कारिया कि रोज करते डोख टेस्ट पारें उसे भुत यह उच्वारा आपा इसेरीय को भशनेय सब्सक्राइसस घ्रव कॉट्पनेट अफ रुखते थ सुसlor देनाँ है दो ते मैं त्यमक स्कुरिण ए हिकिन इनलाइस करना टिक हैं थो कंटे तूभित वन्यारी करना है टेस्ट रोजज धा कंटेस्ट्ट देने के कन्ट एक टेस्ट यह कॉंडटिक अडेमर सब्सक्राइब करना हिद सब्सक्यों करना टाइब नियुकम है य८ किमें ने टीक एंटीक है तेन तो चार चार कंट रोज दे रख लो ज जीके वाले पाठ eh टीक है लगग 10 तो 11 कंटे तो सी अपनlä caघने ने रोज दे अपनी पने amounts थे तुसी फिक्स कर लो हुद चोवी कंटे होंदेने 6 कंटे 16 बहुत हुए थीक हैं 10 कंटे पड़ोगे ना पड़ लोगे थीक है 10 तो मिनीमम कह रहे हैं मैं मिनीमम ठीक है is minimum 10 hours अगर कोई student 12 कंटे 15 कंटे पड़ अधेल ही हूर मैंने, 6 कंटे बैसी कमटे basically यालने भी चार कंटे बच देने ओ चार कंटे बच देने ओगे तुसी किसे पश्थी चीज दे ऊड़रे ह। अब इन चार कंटे में पॉसली है जा इंतलिए है जा चाहिए मतलब sectional test बैसे बेसे वह चीज तुसी क्रोब नहीं हैं जाए नहीं हो एब बाकि देटेटे 2-3 कांडवाई देओ, उस देविच सेशन्स देखो, ठीक है, यह तोड़ी, क्योंकि प्राक्टिस ही एक मात्र मूल मंतर है, जिननी जादा प्राक्टिस करोगी उनना जादा तो अडली वधिया, चाहे हो मात है, चाहे हो रीजनिंग है, चाहे हो जीक है, जि मैं कोची कहा सकदा, ठीक है, बैर दली अर्दा प्रो लेवल स्टुडेंट्स थीक है, उनना जादा प्रेपरेशन काये, मेरा सुजाव है, होन सिरफ प्राक्टिस करो, ठीक है, क्योंकि जड़ना ने पहले नहीं पढ़े, उनना तो बस राब राख भाषा हैग, राब भी अगर किसे स्टुनें नहीं लित्ता है अगर कोई स्टुनें लेना चांदा है उन्हें पहला लित्ते हुए प्रक्टिस करना चांदा है अगर कोई स्टुनें लेना चांदा है तो अगर कोई स्टुनें लेना चांदा है क्योंकि वी पच्ची दिनांचे सिर्फ प्रक्टिस ही का मांदी है ठीक है जिनने जरा कोशन कर सकते हो करो प्रॉपर टाइम लाके 120 लगाने ने 120 मिनेट मतलब दो कंटे ही लगाना है ताइमर लगा के नाल बैठे करो थिक है विच्चे किते आना जाना नहीं है किसी तरह डिस्टर्मेंस नी होनी चाहिए तुसी आह लाके बैठना है कि तुसी पेपर देन जा रहे हो बस टीक है यो दाराई बैठने जिदत उसी पेपर देन जा रहे हु लोग सट उस तरह देना है। ओपता सबरें एक कोशन जीके दें चाली कोशन & mental ability यह रीजनिंग गिलेख नहीं होने ही अपनि चाहिए ने तोड़ा पेट होना चाहिए रोज दा एक बोक टेस्ट ठीक है इस strategy नो follow कर लो ठीक है बाकी में नो review तुसी exam तो बाद आके देदियो कि तो benefit होया के नहीं होया तुसी आप देदो गया अगर तुसी strategy नो follow कर देओ जो जो मैं यहां थी होंगा मैं कितेनी जांदा ठीक है तो इस policy नो इस strategy नो अपनाओ इतनो definitely benefit देगी ठीक है क्योंटी प्रक्टिस ही एक मात्र मंत्र हैगा एंड जड़ी चीजा मैं प्रक्टिस देविच दसिया ने उनना जरूर जरूर फोलो करने एंड जड़ा स्टुडेंट नहीं करेगा और ता मिनु ब्लेम कर नहीं सकता कि टीक है एंड जड़ा करेगा ओ आके मिनु जरूर ब्लेम करें अगर उननों की benefit ना हो यह तो ठीक है बच्चे टैंशल लणी शिरू कर देंदे और मन जड़ा ना डोलन लग जड़ा ठीक है डर लगन लग जड़ा की करिए ना करिए फिर उद्धर उद्धर पजड़ा है पाजड़ा पेंदिया ने जो थो content मिल गया चक्के बढ़न जड़ा जो content मिल गया चक्के बैंद अपन जड़ा हुंदी है क्योंकि तुसी वी द्रक्त टाणी ते बैठे होए उस पंची वर गई हो ठीक है अगर तौनों डर लग गया कि यह ताणी अगर टोटगी कि मैं थले डेख जूँगा ठीक है अगर तौनों ताहीं लगदा जोनों तुसी सेफ साइड ते नहीं बैठे तुसी वी विश्वाश किसे दूसरे सूर्स ते नहीं अपने आप ते करना है अपने आप ते ठीक है अपने आप ते विश्वाश करो अपने आप दी स्टेजिस नो अपना आओ अगे बदो टाइमिंग जड़ी है गी है मैं एथे जस्ट एक रफ टाइमिंग दसी सीगी त क्योंकि हर स्टुडेंट दी अपनी अपनी एक टाइमिंग है कोई स्वेरे पढ़ सकता है कोई शामनू पढ़ सकता है कोई इन बेट्विन पढ़ सकता है इस करके मैं पर्टिक्लर टाइम नहीं दस्या कि तुसी चार बज़े उठके लग जो यह तुसी राती बारा बज़े है ठीक है हर किसा दी अपनी अपनी पालसी है तो अपने लेवल दे टाइम सेट करो बट एनना टाइमिंग एड़ा दस कंटे अटलिस टोड़े फिक्स होने चाहिए एस टाइम त्यागे क्योंकि वी पच्छी देन है वी पच्छी दिंदी करवानी दोगे ता अगे भी बेस जड़ा है गवाओगे ता कुछ जरूर पाओगे जिंदगी देवेच एक्सपीरेंस ही देखी दा लाइफ ता हर एक पाल इस चीज़नों हमेशा अपने नाल बठाके रखे हो कि लाइफ दा एक पाल तो अन्नों कुछ ना कुछ सिखा के जनदा है सिखन वास्ते ही के अगगे बत दा है ठीक है नहीं तो फिर बेसेगली जड़ा फिर बार-बार गलती कर दा हुए देखा है सेम मिस्टीग जअब बार-बार कर दा उन्हों ता आपा मोरा की कहने हैं और कुछ नहीं काष्टें ठीक है प्लीस डोंट मांट अपने अपने आपनों हमेस्षार एंड हमेशे अपने अपने को I can do, मैं कर सगदा, तर मैं कर के चड़ूँगा, ठीक है, मैं कर सगदा, मैं कर के रखूँगा, टाइम बेस्ट ना करो, एदर उदर दिया चीज़ा देविच, टेकनोलोजी ता आपने नाल ही रहनी है, एसारी चीज़ा आप वी तरीक तो बाद भी आपा कर सकदे, ठीक है, भी मार्च भी तो बाद भी कर सकदे, and please focus on your study, ठीक है, now I am moving towards the end, it's all for the day, thank you so much, I hope basically strategies अनों सही लगी होगी, अगर किसे भी student दो कोई भी सुझा, doubt है गया, ता comment section दे वेच जरूर पुचियो, अगर किसे नों कोई प्राब्लम आ रही है, ठीक है, कोई होर प्राब्लम है, मतलब वो नहीं टाइम दे पा रहे है, कोई मोटिवेट नहीं हो पा रहे है अपने आपनों, कोई किसनों कोई confusion हो रही है, ता वो मेनू personally, basically comment section दे वेच कोई भी doubt पूच सक्दा, I will personally reply, ठीक है, but please focus on your study, please focus on your study, and now end for the day, thank you so much, all the best.